Hi guys welcome to FC मैं राजदीप और आप देख रहे हैं एफसी टेक्निकल वीडियो आज का हमारा जो टॉपिक है वो HP smart tank 500 series पे है। 500 सीरीज़ में नॉर्मली एक प्रॉब्लम आता है कि आपका जो आप फ़ोटोकॉपी करते हो, जब आप फ़ोटोकॉपी करते हो तो काफ़ी स्लो निकलता है। जबकि आप कंप्यूटर से प्रिंट आउट कर रहे हो तो आपका स्पीड परफेक्ट निकल जाता है, जितना 500 सीरीज़ का स्पीड है उतना आपका निकल जाता है। तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करोगे और इस, ये प्रॉब्लम क्यों आता है, ये मैं आगे के वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि आगे आने वाले और भी टेक्निकल वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिलता रहे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक ब्लैक एंड वाइट जेरोक्स करते हैं जिससे आपको इसका स्पीड दिख जाएगा। तो ये हमने बटन प्रेस कर दिया है और बटन प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं ये पेपर अभी खींचेगा, ये पेपर अभी खींच चुका है, बट ये काफ़ी स्लो प्रिंट कर रहा है। तो ये काफ़ी टाइम ले लेता है, लगभग एक से डेढ़ दो मिनट तक ले लेगा आपका एक फ़ोटोकॉपी होने में। तो आप देख लीजिए कि ये काफ़ी स्लो हो गया है। देख सक रहे हैं कि ये पेपर वहीं पे अभी तक है, ये धीरे धीरे खींच रहा है। तो ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसमें दो मोड होता है फ़ोटोकॉपी करने का, एक होता है फ़ोटो पेपर मोड और एक होता है प्लेन पेपर मोड। तो एक्चुअल में ये अभी फ़ोटो पेपर मोड में चला गया है जिसके कारण ये स्लो हो गया है। तो हम इसको कैंसिल करके अभी बाहर निकाल ले रहे हैं क्योंकि काफ़ी टाइम ले लेगा और काफ़ी फुटेज खाएगा। तो हम इसको कैंसिल, अब ये फोटो में पेपर मोड से इसको प्लेन पेपर मोड में करने का तरीका बहुत सिंपल है। ब्लैक एंड वाइट और कलर को बटन को प्रेस करके रखना है और ये देखिए प्रेस करके रखने के बाद ये फोटो पेपर मोड में एक डॉट सा बीच में आ रहा है और ये प्लेन पेपर मोड में जाने के बाद सिर्फ प्लेन ही रहेगा। तो ये प्लेन आ चुका है और ये हमारा प्लेन पेपर मोड में चला गया है। अब हम इसमें आपको एक जेरोक्स करके दिखाएंगे कि इसका स्पीड प्लेन पेपर मोड में कितना बढ़ गया है। तो हमने ब्लैक एंड वाइट का बटन प्रेस किया एक ब्लैक एंड वाइट का कॉपी करने के लिए और आप देखिए ये स्पीड कितना बढ़ चुका है। आप सिंपली इस सेटिंग को अपने स्मार्ट टैंक में अप्लाई कीजिए और इससे आपका स्मार्ट टैंक का फ़ोटोकॉपी का स्पीड काफ़ी बढ़ जाएगा।